हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार, सत श्री अकाल, स्वागत है आप सभी का आपके पसंदीदा channel Magnet Brains IIT JEE and NEET के चैनल पर। और आपके लिए मैं लेकर आया हूं एक और धमाकेदार सेशन, jee chemistry का सेशन अभिषेक अग्रवाल के साथ, जिसमें आज हम mole concept को इस वीडियो में कंक्लूड करेंगे। यानी कि ये mole concept का है भैया पार्ट सिक्स। अब बहुत ज्यादा पार्ट हो गए, पार्ट छह तक आ गए हम। और पार्ट छह में इसलिए आना पड़ा क्योंकि देखो यार, mole concept जो है ना वो अपने आप में बहुत बड़ा टॉपिक है। मतलब उसमें जितना पढ़ लो उतना कम है, क्योंकि पूरी फिजिकल chemistry का बैकबोन यही टॉपिक है। ये अनमोल टॉपिक है, भले नाम इसका मोल है, जैसा मैं हर बार कहता हूं, नाम इसका भले मोल हो लेकिन है ये बड़ा अनमोल टॉपिक। और इसमें पार्ट सिक्स जो है उसमें हम वीडियो को कंक्लूड करेंगे, मतलब उसमें हम mole concept को कंक्लूड करने वाले हैं। यानी कि अब तक जो mole concept पढ़ा है उसका एक क्विक समरी और जो एवोगेड्रोज थ्योरी थी उसको कंक्लूड करेंगे कि मोटी मोटी बातें वहां से क्या की गई है। साथ ही इसमें कुछ एकाध फॉर्मूले हमको, एकाध कंसेप्ट हमें एक्स्ट्रा भी मिलने वाला है जो एक्सक्लूसिवली कॉम्पिटिटिव एग्जाम जैसे jee या कोई और भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम आप दोगे उसमें आपकी मदद करेगा। ठीक है, तो ये लास्ट वीडियो है और इस वीडियो में सिर्फ इतना ही नहीं कि हम सिर्फ थ्योरी पढ़ाएंगे। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओगे तो आपको डीपीपी का लिंक मिलेगा, यानी कि mole concept के ऊपर हमने कुछ सवाल रखे हैं, वो सारे सवाल जो हैं वो अब तक के छहों पार्ट को मिलाकर बनाए गए, मतलब छहों पार्ट से वो सवाल निकाले गए हैं। वो क्वेश्चंस आपको सॉल्व करना है, आपको पर्याप्त टाइम दिया जाएगा। अगर आपसे नहीं बनता है, अगर आपसे नहीं बनता है तो घबराने की बात नहीं है। जो क्वेश्चन नहीं बन रहा है उसको स्टार बनाकर रख लो, या कहीं पे भी किसी क्वेश्चन में डाउट है तो वहां पर स्टार बनाकर रख लो। वेट करो अगले दिन का, नेक्स्ट डे का, क्योंकि वहां पर आपको उस वीडियो का सोल्यूशन मिल जाएगा, प्रॉपर सोल्यूशन आपको मिलेगा। तो पहले आप खुद से वो प्रैक्टिस करेंगे, अगर आपसे नहीं बनता है तो उस वीडियो को जाकर देखेंगे जिसमें हर एक क्वेश्चन हमने डिटेल सोल्यूशन हर एक उसके दिए हैं। तो पूरा वीडियो सॉल्यूशंस में हर एक क्वेश्चन के डिटेल सोल्यूशन आपको मिलेंगे। इतना ही नहीं, साथ ही आपको इसके बाद पूरे चैप्टर कंप्लीट होने के बाद एमसीक्यूज मिलते हैं। आपके लास्ट ईयर के जितने क्वेश्चंस आए, बीस सालों के क्वेश्चंस, पिछले बीस सालों में जो क्वेश्चंस पूछे गए उनका पूरा आपको जिस्ट मिलेगा। उसके साथ आपको वीकली लाइव सेशंस मिलेगा जहां पर आप डाउट पूछ सकते हो और हमसे आप कितनी पढ़ाई ग्रेस्प कर रहे हो, कितना आपको समझ में आ रहा है, उसके लिए बाकायदा आपका ऑनलाइन टेस्ट सीरीज होगा। और ये सब कुछ एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मिलने वाला है। मतलब यहां पर कुछ भी ऐसा नहीं है जो आपको यहां पर रखना है या जो यहां पर आपको आ, किसी चीज के लिए सब्सक्रिप्शन लेना है या किसी चीज के लिए परचेस करना है, कोई पैसा देना है, कुछ नहीं, हंड्रेड परसेंट फ्री एजुकेशन आपको मिलती है। तो all these things will be there और ये सारी चीजें आपको यहां पर मिलेंगी। चलिए अब स्टार्ट करते हैं mole concept की समराइज करने में और एवोगैड्रोस थ्योरी का कंक्लूजन के पार्ट पर। तो सबसे पहले mole concept पे अपन ये जान चुके हैं कि किसी भी सब्सटेंस का मॉलिक्यूलर वेट या उसका फॉर्मूला वेट या अगर एलिमेंट है तो उसका एटॉमिक वेट अगर हम ग्राम्स में ले लें so the amount is known to be gram molecular weight, और अगर एटम का आ रहा है तो gram atomic mass which is simply called its molar mass, या फिर हम उतने मास को बोल देंगे उसका मोल। तो अभी तक हमने क्या कहा, हमने कहा भैया अगर एलिमेंट है, अगर एलिमेंट है उस एलिमेंट का अपना कोई एटॉमिक मास होगा, उसका अपना कोई एटॉमिक मास होगा, अगर उसको हम ग्राम में एक्सप्रेस कर लें तो वो ग्राम एटॉमिक मास हो जाएगा, अगर हम उसको ग्राम में एक्सप्रेस कर लें तो वो ग्राम एटॉमिक मास हो जाएगा, और अगर वो ग्राम एटॉमिक मास हो गया, अगर वो ग्राम एटॉमिक मास हो गया तो फिर हम उसको बोल देंगे कि वो molar mass हो जाएगा, यानी कि वो चीज एक मोल के बराबर आ जाएगी। फिर वो हम कहेंगे कि वो molar mass हो गया, यानी कि वो जो चीज होगी वो एक मोल के बराबर आ जाएगी। तो वो किसके बराबर आ जाएगी, एक मोल के बराबर आ जाएगी। So that will be the molar mass, और molar mass मतलब वो चीज एक मोल के बराबर हो जाएगी। लेकिन अगर वो कोई कंपाउंड हुआ तो कहानी थोड़ी सी अलग चलेगी, क्योंकि कंपाउंड के लिए जो आएगा, क्योंकि अगर वो चीज कंपाउंड हुई तो कंपाउंड के लिए आप निकालोगे molecular mass, molecular mass जिसको आप ग्राम में लिखोगे तो बोलने लगोगे gram molecular mass, gram molecular mass, और जब ग्राम molecular mass आ जाएगा तो वही बन जाएगा उसका molar mass, और जब molar mass आ जाएगा उस कंपाउंड का तो वही होगा एक मोल, क्योंकि वही gram molecular mass will be called its one mole. इसमें एग्जांपल दिया हुआ है, जैसे CO2 है, उसका molar mass जो है वो 44 ग्राम है, क्योंकि उसका ग्राम molecular mass जो है 44 ग्राम होता है, क्योंकि उसका molecular mass 44 यूनिफाइड होता है। तो 44 यूनिफाइड को ग्राम में लिखो 44 gram which will be gram molecular mass, और वो ग्राम molecular mass ही उसका molar mass होगा, तो 44 ग्राम molar mass है। अब मान लो गिवन मास दे रखा है 2.2 ग्राम, तो मोल्स को निकालने का बहुत सिंपल फॉर्मूला है हमारे पास, मोल्स को निकालने का बहुत सिंपल फॉर्मूला है हमारे पास, that moles will be equal to given mass, किसी भी सब्सटेंस का जो गिवन मास है वो divided by its molar mass, divided by its molar mass. तो given mass upon molar mass will be your moles. तो given mass upon molar mass जो आएगा वो मोल्स आएगा। तो moles will be equal to given mass upon molar mass. तो जैसे 2.2 ग्राम CO2 दिया हुआ है तो 2.2 gram divided by 44 will give you 0.05 moles. ठीक है, क्योंकि 2.2 अगर 44 से डिवाइड होगा तो एक डेसिमल यहां उचकेगा, इंटू 10 आ जाएगा, ये 1 और ये 2, तो that will become 1 by 20 and 1 by 20 is nothing but 0.05, so it will be 0.05 moles. तो ये 0.05 मोल्स हो जाएगा। संपट पड़ गई क्या बात, क्लियर हो गया ये पूरी चीज। So it will become 0.05 moles, ये चीज पूरी आ गई। तो ये आपको मिलेगा 0.05 moles of CO2, that is carbon dioxide. तो ये समरी है, ये सारी चीजें जो हम पढ़ चुके हैं। किसी का भी आपको गिवन मास सब्सटेंस का दिया जा सकता है, आपको क्या करना है, उसके molar mass से उसको डिवाइड करना है। जब आप गिवन मास को molar mass से डिवाइड करोगे तो you will get this as आपका मास आ जाएगा, जो कि, अ, given mass upon molar mass से डिवाइड करोगे तो आपके मोल्स निकल आ जाएंगे। तो वो मोल्स आप निकाल सकते हो किसी भी सब्सटेंस का। बस वो सब्सटेंस आपको ये देखना है कि वो एलिमेंट है कि कंपाउंड है, क्योंकि एलिमेंट हुआ तो उसका molar mass gram atomic mass वाला निकलेगा, और अगर कंपाउंड हुआ तो उसका जो molar mass है वो ग्राम molecular mass वाला निकलेगा। ये चीजें मिलेंगी। संपट पड़ गई ये पूरी कहानी, क्लियर हो गया पूरी कहानी। तो ये पूरी चीज संपट पड़ गई। स्क्रीनशॉट ले लें, इसके बाद हम आगे चर्चा करते हैं। स्क्रीनशॉट ले लें। ओके, तो क्लियर हो गया ये कंसेप्ट। नेक्स्ट पॉइंट, अब कई बार होता है कि जो हम गिवन मास होते हैं वो ग्राम में नहीं लेते। कई बार हमें क्वेश्चन में दिया जाएगा गिवन मास केजी में या पाउंड में। तो अगर गिवन मास हमें केजी या पाउंड में दिया जाए तो फिर हमारा वहां जो मोल होगा वो भी हमारा किलोग्राम वाला मोल होगा या पाउंड वाला मोल होगा, सिंपल मोल नहीं होगा। क्योंकि सिंपल मोल में हमने कहा है कि भैया गिवन मास ग्राम में होना चाहिए। अभी तक जो हम मोल्स का फॉर्मूला पढ़ते आ रहे हैं वो क्या पढ़ा अभी, moles will be equal to given mass divided by molar mass. तो मोल्स का फॉर्मूला क्या हो गया, given mass divided by molar mass. ये तो मोल्स का फॉर्मूला अभी तक हम पढ़ते ही आ रहे हैं। इसमें हमेशा हमने क्या रखा है, गिवन मास को ग्राम में रखा हुआ है, गिवन मास को हमने अभी तक ग्राम में रखा हुआ है, और अगर गिवन मास को हमने ग्राम में रखा हुआ है तो molar mass तो होता ही ग्राम में है, तो सिंपल मोल्स निकल गए। लेकिन मान लो अगर हमें मॉलिक्यूलर वेट किसी सब्सटेंस का केजी या पाउंड में दे दिया जाए, किसमें दे दिया जाए, केजी या पाउंड में, तो इस केस में we need to introduce two new terms, that is kilogram moles and LB moles. LB means pound वाला, तो वो किलोग्राम मोल्स और एलबी पाउंड मोल्स हमको इस्तेमाल करने पड़ेंगे। तो अगर हमें मॉलिक्यूलर वेट किसी का केजी में या किसी का पाउंड में दे दिया जाए तो फिर मोल सिंपल वाला मोल नहीं होगा, मोल हो जाएगा किलोग्राम मोल या फिर पाउंड मोल। और किलोग्राम मोल और पाउंड मोल में क्या अंतर आएगा यहां समझेंगे, कुछ नहीं। The KG mole and pound mole can be easily correlated with the moles. Like हमें पता है कि एक KG mole will be equal to conversion factor जो ग्राम को केजी में कन्वर्ट करने में लगा हुआ है इनटू मोल्स, और one LB moles will be equal to conversion factor into moles. <coughs> जैसे हमें पता है <coughs> एक केजी में, एक केजी में ten raise to power three grams होते हैं, एक केजी में ten raise to the power three grams होते हैं, तो एक केजी मोल में कितने मोल्स हो जाएंगे, एक केजी मोल्स में कन्वर्जन फैक्टर इज टेन की पावर थ्री इंटू मोल्स, क्योंकि हमें यहां पर ग्राम वाला ही रखना है, तो हमने एक केजी की जगह टेन की पावर थ्री रख दी और मोल की जगह मोल रख दिया। तो एक केजी मोल में, एक केजी मोल में ten raise to the power three moles होते हैं, ये आप कह सकते हो। एक केजी मोल में ten raise to the power three moles होते हैं। इसी तर्क पे, इसी तर्क पे अगर हम आगे समझें, एक एलबी मोल में उसका कन्वर्जन फैक्टर इंटू मोल होगा। अब हमें पता है one LB will be equal to gram में अगर बात करें तो 453.59 कुछ ग्राम्स होते हैं। एक एलबी में, एक पाउंड में 453.59 ग्राम्स होते हैं। ये एक पाउंड की वैल्यू है, ठीक है। तो अगर हमारे पास एक एलबी मोल बोल दिए तो, एक एलबी मोल बोल दिए तो, तो एक एलबी मोल मतलब 453.59 ग्राम हो गया ये इंटू मोल, इंटू मोल। समझ आया? तो एक एलबी मोल कितने मोल के बराबर हो जाएगा, क्योंकि मोल तो ग्राम से ही चलता है, लेकिन अगर एक एलबी मोल आ गया तो ये 453.59 मोल्स के बराबर हो जाएगा। ये आपका मोल्स हो गया। तो एक केजी मोल 10 की पावर 3 मोल्स होते हैं और एक एलबी मोल्स 453.59 मोल्स होते हैं। ये कब यूज करना है? जब molecular mass आप केजी में और एलबी यानी कि पाउंड में निकाल रहे हो, ग्राम में नहीं निकाल रहे। ग्राम में निकालोगे तो एक मोल, दो मोल, पांच मोल, दस मोल ऐसे ही आएंगे सिंपल आंसर, क्योंकि given mass upon molar mass बड़ा सिंपल है, और एक से कम भी आएंगे, point five, point two, point zero five, point one ऐसे भी आएंगे। लेकिन अगर एक केजी मोल निकाल दिया तो फिर केजी के हिसाब से molecular mass चल रहा है, तो फिर 10 की पावर 3 मोल्स आपको करने पड़े।
और पाउंड मोल निकाल लिया तो पाउंड के हिसाब से चल रहा है मोल, और एक पाउंड में 453.59 ग्राम्स होते हैं, तो 453.59 मोल के बराबर हो जाएगा एक पाउंड मोल। ये चीज होगी। एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लें, एक बार स्क्रीनशॉट ले लें इसका। तो क्लियर हो गया है पूरा कन्वर्जन। यही चीज यहां पर दी हुई है, देखो देखो कितनी आ, सारी चीजें लिखी हुई हैं। एक केजी मोल ऑफ CO2 44 KG के बराबर है, 44 केजी के बराबर है, तो 44 इंटू 10 की पावर 3 ग्राम्स हो गया, which is equal to 10 raised to the power 3 moles, क्योंकि एक केजी मोल कार्बन डाइऑक्साइड का हमें पता है 44 केजी, molecular mass कितना होता है वैसे, ग्राम molecular mass 44 ग्राम, लेकिन यहां एक केजी की बात की है तो 44 इन केजी हो जाएगा वो, और 44 KG can be written as 44 into 10 की पावर 3 ग्राम, क्योंकि एक केजी में 1000 ग्राम, तो 44 केजी में 44,000 ग्राम, 44,000 मतलब 44 इंटू 10 की पावर 3 ग्राम, तो इट इज इक्वल टू 10 की पावर 3 मोल्स, क्योंकि 44 और ग्राम तो एक मोल हो जाएगा, ये एक मोल हो जाएगा, और फिर 10 की पावर 3 है तो 10 की पावर 3 मोल हो जाएंगे, इंटू 10 की power 3, so this implies 10 की power 3 moles. In the same way अगर एक एलबी मोल ऑफ CO2 पूछते, एक पाउंड मोल ऑफ CO2, तो pound mole of CO2 can be written as 44 LB से निकलता है, मतलब 44 एलबी होता है, जो molecular mass है उसे पाउंड में ले लो, 44 पाउंड, और आपको पता है 44 पाउंड मतलब 44 इंटू 453.59, क्योंकि 453.59 इज 1 एलबी, तो 44 इंटू 453.59। अब यहीं देखेंगे, अब यहीं देखेंगे 44 और ग्राम यहां है, तो 44 और ग्राम यहां पर है, तो ये हो गया एक मोल, ये हो गया एक मोल, और 453.59 सिंपल बचा तो 453.59, तो 453.59 इंटू 1 मोल इज 453.59 मोल्स। ये देखो 453.59 मोल्स, तो ये आ रहा है सीधे, संपट पड़ रही है बात। तो 1 एलबी इक्वल टू 453.59, इसलिए यहां पर लिखा हुआ है 1 केजी मोल इक्वल टू 10 की power 3 moles and 1 LB moles is equal to 453.59 moles. तो 1 LB mole will be equal to 453.59 moles. ठीक है, और ये टर्म बार बार यूज होता है, आगे आपको यूज होगा। अगर उन्हें कोई ट्रिकी क्वेश्चन देना है तो वो ये मोल की जगह केजी मोल, किलोग्राम मोल बोल सकते हैं या फिर पाउंड मोल बोल सकते हैं। तो आपको क्लियर करना है, क्योंकि आपने mole concept ही पढ़ा है, आपने मोल को मोल ही पढ़ा है, आपने किलोग्राम मोल, पाउंड मोल तो आप पढ़ा है, लेकिन आगे जितनी भी चीजें मोल से रिलेटेड पढ़ी है वो आपने सिंपल मोल की पढ़ी है। सिंपल मोल मतलब ग्राम वाला मोल। तो पहले तुम कोई और मोल आ जाए, केजी में आ जाए, पाउंड में आ जाए, तो उतने उसके पहले सिंपल मोल बना लेना। जैसे अगर कोई बोले एक किलोग्राम मोल है, एक केजी मोल है, तो तुम उसको बोल देना सर इसको पहले ही अपन कन्वर्ट कर लेते, कंफ्यूजन ना हो इसलिए एक केजी मोल सर मतलब टेन की पावर थ्री मोल्स। और मान लो दो केजी दे दिया तो टू इंटू टेन की पावर थ्री मोल्स, पांच केजी दे दिया तो पांच इंटू टेन की power three moles, point five KG mole दे दिया तो पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर थ्री मोल्स। तो पहले तुम ये कन्वर्ट कर लेना हमेशा। तो one KG mole will be equal to ten की पावर थ्री मोल्स। और अगर तुम्हें वन पाउंड मोल दे दिया, एलबी मोल्स दे दिया, तो फिर तुम्हें क्या करना है, four fifty three, four fifty three point five nine moles यहां लिख लेना, four fifty three point five nine moles. ये एक पाउंड मोल की वैल्यू हो गई। अब आपको जितने पाउंड मोल क्वेश्चन में दिए हो उतना मल्टीप्लाई कर देना four fifty three point five nine, और ये सिंपल मोल आ गए उधर वाले, वो हमारे काम के मोल है जो हमने पढ़े अभी तक, तो उसमें आप कन्वर्ट कर सकते हो। समझ में आ रहा है? ये छोटी छोटी बातें मोल्स की जो वहां पर ने चर्चा नहीं करी, बट अपन यहां कर रहे हैं अलग से वीडियो बनाकर। यही चीजें जो होंगी वो एग्जाम में उस क्वेश्चन को क्रैक करने के लिए जरूरी होंगी। क्लियर हो गया ये वाला पार्ट? बिल्कुल क्लियर हो गया। जल्दी से क्या करेंगे, इसका स्क्रीनशॉट लेंगे। सो क्लियर, ओके। तो अपन इसके आगे चलते हैं। Okay, now we have conclusions of Avogadro's theory. तो now we are discussing the conclusions of Avogadro's theory. तो जो भी एवोगैड्रो थ्योरी थी उसके कंक्लूजन को देखते हैं हम लोग। क्या पढ़ा था एवोगैड्रो थ्योरी में कि one mole of all substances contains Avogadro's number of particles. हमें पता है कि कोई भी सब्सटेंस अगर है और अगर तुम कहते हो वो सब्सटेंस एक मोल है, हम कहें कि वो सब्सटेंस एक मोल है, तो उसके अंदर कितने पार्टिकल्स होंगे, six point zero two three into ten raised to power twenty three. मतलब उसको बनाने वाले जो हैं, जिनको हम कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल कहते हैं, ये कितने होते हैं कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल अगर सब्सटेंस एक मोल है तो six point zero two three into ten की पावर ट्वेंटी थ्री। जैसे अगर मान लो कंपाउंड है, जैसे मान लो कंपाउंड है, सब बातें कर चुके हैं, बल्कि हम तो ये डिराइव भी कर चुके हैं कि एक मोल में सिक्स पॉइंट जीरो टू थ्री ही क्यों होते हैं, कैसे निकला ये सिक्स पॉइंट जीरो टू थ्री, ये सब डिस्कस कर चुके हैं। बट एनीवे, अगर एक मोल किसी कंपाउंड का है, अगर एक मोल किसी कंपाउंड का है तो उसके अंदर six point zero two three into ten raise to the power twenty three molecules होंगे, इतने मॉलिक्यूल्स होंगे। लेकिन अगर एक मोल एक मोल किसी एलिमेंट का है, किसी एलिमेंट का है तो उसके अंदर 6.023 into ten raise to the power 23 atoms होंगे। 6.023 इंटू टेन की पावर 23 एटम्स होंगे। लेकिन भले मॉलिक्यूल हो भले एटम हो, है अगर एक मोल तो 6.023 इंटू टेन की पावर 23 होगा। इसी नंबर को एवोगैड्रोज नंबर कहते हैं। ये कैसे आया, कैसे डिराइव हुआ, सारी बातें पिछले पार्ट में हम कर चुके हैं, सारी बातें हम कर चुके हैं। Moreover the volume of one mole of a gas at STP, हमें पता है एसटीपी क्या कंडीशन होती है, स्टैंडर्ड टेम्परेचर और प्रेशर, जहां पर 1 एटीएम प्रेशर होगा और 0 डिग्री सेल्सियस या 273 केल्विन टेम्परेचर होगा। उस दौरान किसी भी गैस जो एक मोल है उसका वॉल्यूम फिक्स होगा और 22.4 लीटर होगा। दुनिया की कोई भी गैस हो, भले वो कोई सी भी अलग-अलग गैसेस क्यों ना हो, उनका सबका नेचर अलग-अलग क्यों ना हो, नाइट्रोजन गैस हो, हाइड्रोजन हो, ऑक्सीजन हो, मीथेन हो, हीलियम हो, कार्बन डाइऑक्साइड हो, जो भी गैसेस होंगी उन सभी गैसेस अगर एक मोल पर हैं और एसटीपी कंडीशन पे हैं, एसटीपी मतलब standard temperature and pressure, temperature 0 degree Celsius या 273 केल्विन होगा, प्रेशर 1 एटीएम होगा, तो उस पर्टिकुलर कंडीशन पर एक मोल उन सभी गैसेस का जो इंडिविजुअल वॉल्यूम कैरी करेगा, जो इंडिविजुअल वॉल्यूम ऑक्यूपाई करेगा, वो 22.4 लीटर होगा। तो 22.4 लीटर हो गया, ये वॉल्यूम आएगा 22.4 litre. So this is about the again Avogadro's theory, ठीक है। Moreover, gram molecular weight moles may also be regarded as weight of 22.4 liter of gas at NTP, at STP in gram. It should be STP and STP in gram. तो अगर मान लो कोई गैस है, उसका वेट कुछ आ रहा है 1 मोल का at STP, so volume of gas और volume of 1 mole of gas, volume of 1 mole of gas at STP, volume of 1 mole of gas at STP contains, contains M mass. This implies M is nothing but is considered to be its molar mass. अगर कोई गैस है जिसका एक मोल एसटीपी पर है और वो एसटीपी पर एक मोल गैस का मास एम आ रहा है, ठीक है, एम मास आ रहा है, तो गैस एक मोल है और वो एसटीपी पर रखी गई है। अब तुम उसका वजन देख लो, जो भी वजन आ रहा है, जितना भी आ रहा है, मान लो वो एम मास आ रहा है। अब वो एम मास कुछ भी हो सकता है, 2 ग्राम, 5 ग्राम, 10 ग्राम, 20 ग्राम, 50 ग्राम, 100 ग्राम, कुछ भी हो सकता है। वो एम मास उस गैस का molar mass ही होगा, वो एम मास उस गैस का molar mass ही होगा। मतलब तुम मेरी बात को समझो, अगर मेरे पास एक मोल कार्बन डाइऑक्साइड है जो एसटीपी पे है, स्टैंडर्ड टेम्परेचर प्रेशर, समझ गए, टेम्परेचर 0 डिग्री सेल्सियस, प्रेशर 1 एटीएम, इस जगह पर मैं एक मोल CO2 गैस ले आया। अब उस CO2 गैस का जितना भी मास वहाँ आ रहा है वो उसका molar mass के बराबर ही आएगा। तो उसका मास कितना आएगा पता है? 44 ग्राम। उसका CO2 का मास कितना आएगा? 44 ग्राम, क्योंकि हमें पता है CO2 का molar mass 44 होता है। तो जो भी मास किसी गैस का एसटीपी कंडीशन पर मिल रहा है, वो मास एक मोल के लिए जो भी मास मिल रहा है एसटीपी कंडीशन पे, वही मास उस गैस का molar mass होगा। ये बात निकाल सकते हो, ठीक है। तो यही बात यहां पर बोली गई है। And that mass should be in gram, ठीक है ना। molar mass स्टैंडर्डली ग्राम में होता है, ठीक है। तो molar mass जो होगा, यानी कि जो मास तुम कैलकुलेट कर रहे हो वो ग्राम में होना चाहिए। ये तीन पॉइंट्स हम पढ़ पड़े, क्लियर हो गया। इन तीन पॉइंट के आगे चर्चा करते हैं, बट पहले क्या करेंगे, स्क्रीनशॉट लेंगे, इसका स्क्रीनशॉट लें। तो क्लियर हुआ एवोगैड्रो थ्योरी के तीन पॉइंट। ये सारे पॉइंट अपन पढ़ चुके हैं। बस वो ये होता है ना कि जब बिल्डिंग बन जाती है, सीमेंट पुज जाता है, तब वो पानी तो डालते रहना पड़ता है 3-4 दिन तक, ताकि मजबूत हो, कंक्रीट दीवार खड़ी हो, कंक्रीट सीलिंग हुई हो, कंक्रीट फ्लोरिंग हुई हो। तो वही बस तराई का जो काम है, जो पानी डालने का काम है, वो चल रहा है भाई आखिरी पार्ट में, ठीक है। अब चलते हैं अगले इस पर। ये थोड़ा सा एक नया कंसेप्ट है। जो मॉलिक्यूलर वेट होता है वो ट्वाइस इंटू वेपर डेंसिटी होता है। अच्छा, वेपर डेंसिटी क्या होती है? Basically it is also known as relative densities, ठीक है। क्या होगी रिलेटिव डेंसिटी, यहां पर समझना मेरी बात को। रिलेटिव डेंसिटी की अगर अपन यहां पर बात करें, वेपर डेंसिटी क्या होगा, वेपर डेंसिटी क्या होगा, ध्यान से सुनेंगे। Vapour density will be equal to mass of given volume of a gas, mass of given volume of gas, मतलब जो गिवन वॉल्यूम है किसी गैस का उसका मास कितना होगा। अब तुम ये सोचोगे ये वॉल्यूम कहां है। पहली बात तो ये जो वॉल्यूम सब हम निकालते हैं वेपर डेंसिटी, ये एसटीपी पर निकालते हैं, ठीक है, मतलब स्टैंडर्ड टेम्परेचर और प्रेशर के लिए ये नियम बने हुए हैं। अब अगर हमारे पास कोई गैस है भाई साहब जो टेम्परेचर शून्य डिग्री सेल्सियस पर प्रेशर वन एटीएम पर बैठी हुई है, तो उस गैस का जो भी फलाने वॉल्यूम का मास होगा, फलाना वॉल्यूम कुछ भी हो सकता है, जरूरी नहीं है कि हम उसका वो वॉल्यूम ले जो मोलार वॉल्यूम होता है, आप कितना भी वॉल्यूम ले सकते हो, उस वॉल्यूम का जो मास होगा वो मास डिवाइडेड बाय, क्योंकि ये वेपर डेंसिटी को आप रिलेटिव बोलते हो, रिलेटिव मतलब it's a comparative word. Relative कब आता है भाई? जब दो चीजों को कंपेयर करते हो। अपन कहते हैं ना तुम अच्छे हो बहुत, तो वो अच्छा वाला पूछ रहा है मैं अच्छा हूं मतलब किससे अच्छा हूं, तुम्हारे लिए अच्छे की डेफिनेशन क्या है? क्योंकि अच्छा जो होता है वो तो सबके लिए अलग अलग होता है, किसी के लिए 60% वाला भी अच्छा होता है, किसी के लिए 80% वाला अच्छा होता है, किसी के लिए 95% वाला अच्छा होता है। तो मैं किस अच्छे की कैटेगरी में हूं? तो अच्छा इज नॉट समथिंग कि आप एब्सोल्युटली किसी को बोल सकते हो या एब्सोल्यूट टर्म होता है। ये अच्छा, बुरा, ज्यादा, कम, ठीक है, हाई, लो, ये सब जो चीजें होती हैं ये रिलेटिव टर्म्स होते हैं। किसी से कंपेयर करने पर बोला जाता है कि तुम इससे अच्छे हो, तुम इससे बुरे हो, तुम इससे हाई वैल्यू रखते हो, तुम इससे लो वैल्यू रखते हो। ये टर्म्स जो होते हैं वो रिलेटिव होते हैं। तो जब भी रिलेटिव वर्ड आए, जैसे डेंसिटी रिलेटिव आ रही है, तो अब आप इसको कंपेयर कर रहे हो किसी और की डेंसिटी से, और वो रिलेटिव जनरली chemistry में हाइड्रोजन होता है, क्योंकि हाइड्रोजन पूरी chemistry का भैया सबसे सरल, सबसे सिंपल एटम है, या कह लो सबसे सिंपल, अगर गैस बन जाता है तो सबसे सिंपल मॉलिक्यूल है, उससे सिंपल उससे सरल कोई नहीं है। तो हाइड्रोजन से कंपेयर करना बड़ा आसान होता है। तो यहां पर हाइड्रोजन को ही कंपेयर करेंगे, so it will be divided by mass of, mass of given volume of hydrogen gas at same pressure and temperature. Given volume of hydrogen gas, H2 gas, at same pressure and temperature. Same pressure and temperature मतलब at STP. तो लिख देते हैं of H2 gas at STP और ये भी of gas at STP. तो STP पर ही होना चाहिए, तो ये STP पर ही होना चाहिए, तो it is also at STP. So mass of given volume of gas at STP upon mass of given volume of H2 gas again at STP. ये दोनों वॉल्यूम जो होने चाहिए, ये दोनों मासेस जो होने चाहिए उस वॉल्यूम के, वो STP पर होने चाहिए। किस पर होने चाहिए? STP पर होने चाहिए। तो वॉल्यूम ऑफ H2 gas at STP, ये आपका फॉर्मूला बनेगा। तो this will be H2 gas at STP। संपट पड़ी बात। अब ये कैसे निकलेगा समझेंगे। मान लेते हैं उस वॉल्यूम पर, मान लेते हैं उस वॉल्यूम पर, मैं यहां से एसटीपी हटा दूं क्योंकि वहां लिख दिया कि एसटीपी पर ही होगा, तो वेपर डेंसिटी वीडी हो जाएगा, vapour density will become VD। अब वीडी क्या हो जाएगा, यहां वीडी क्या हो जाएगा, तो VD will be equal to, ध्यान से सुनेंगे, mass of given volume at, uh, of gas at STP। मान लेते हैं उस मास में, उस वॉल्यूम में, कहना चाहिए उतने वॉल्यूम में उस गैस के एन मॉलिक्यूल्स आ गए, क्योंकि हमें तो नहीं पता कि कितने मॉलिक्यूल्स आ सकते हैं, एक आ सकते हैं, दो आ सकते हैं, तीन आ सकते हैं। हमने मान लिया जो वॉल्यूम उसका एसटीपी पर हमें दे दिया गया है उसका एम मास, उसके अंदर एन मॉलिक्यूल्स आ गए। कितने? N molecules. तो we can say that the mass of n molecules of that gas, n molecules of that gas at STP divided by mass of n molecules of hydrogen gas. क्योंकि अगर उसके n मॉलिक्यूल्स आए तो इसके भी n मॉलिक्यूल्स आएंगे। क्यों? क्योंकि दोनों का जो मोल्स है वो एक सेम ले रखे, दोनों का जो टेम्परेचर है वो सेम है, दोनों का जो प्रेशर है वो सेम है, तो मॉलिक्यूल्स की संख्या भी दोनों में सेम आएगी। एवोगैड्रोज लॉ पढ़ा था हमने, अगर सेम मोल्स हैं, सेम प्रेशर पे, सेम टेम्परेचर पे, तो सेम मॉलिक्यूल्स की संख्या भी होगी और सेम वॉल्यूम भी ऑक्यूपाई करेंगे। ये बात हमें एवोगैड्रोज लॉ से पता चल गई थी, तो वही लॉ यहां पर लगाया है। तो मान लेते हैं कि ऊपर वाली गैस के एन मॉलिक्यूल्स आ गए, तो फिर हाइड्रोजन गैस के भी उसी टेम्परेचर, उसी प्रेशर, उसी मोल पर वन मॉलिक्यूल, एन मॉलिक्यूल ही आएंगे। तो it will also contain n molecules, n molecules, it will also contain n molecules of gas. So it will also contain n molecules of gas. अब यहां कौन सी गैस होगी? हाइड्रोजन गैस। तो यहां पर अपन क्या लिख लेंगे? Hydrogen gas, molecules of hydrogen gas. तो ये हाइड्रोजन गैस हो गई। अब मान लेते हैं वो एन मॉलिक्यूल जो है वो वन मॉलिक्यूल है। सरल करने के लिए हम ये मान लेते हैं कि सर उसमें एन मॉलिक्यूल नहीं आए, उसमें दोनों का एक एक मॉलिक्यूल आया। तो अगर ऊपर वाली गैस का एक मॉलिक्यूल आया तो नीचे वाली गैस का भी एक मॉलिक्यूल आएगा। So it will be the mass of one molecule of gas, one molecule of gas divided by divided by mass of one molecule of hydrogen gas, one molecule of hydrogen gas. So it will be divided by one molecule of hydrogen gas. So it's a mass of one molecule of that gas divided by mass of one single molecule of hydrogen gas. अब यहां पर क्या करते हैं, वेपर डेंसिटी। यहां पर क्या करते हैं, vapour density, vapour density will be equal to mass of one molecule of gas will be the molecular mass, will be the relative mass. तो हम एक काम करते हैं, ये मास ऑफ वन मॉलिक्यूल, अ, उस गैस का उसका molecular mass कह देते हैं, या उसके एक एटम का मास आ जाता है जो उसके एटॉमिक मास के बराबर होगा और सबको ऐड करेंगे तो ग्राम molecular mass हो जाएगा। तो it can become molecular mass of that gas, molecular mass, क्योंकि एक मॉलिक्यूल का मास मतलब molecular mass of gas divided by molecular mass of hydrogen gas. Hydrogen gas का molecular mass कितना आता है, 2, तो it will be divided by molecular mass of hydrogen gas, molecular mass of hydrogen gas. So it will become molecular mass of that gas upon molecular mass of hydrogen gas. Molecular mass of gas upon molecular mass of hydrogen gas. Hydrogen gas का molecular mass 2 होता है। अगर ग्राम में लिखना चाहो तो 2 ग्राम, ग्राम molecular mass, और सिंपल मॉलिक्यूलर बोलो तो H2 gas is 2U, क्योंकि उसमें 2 हाइड्रोजन एटम होते हैं because it's a diatomic gas. और 2 एटम मतलब 2 हाइड्रोजन के एटम, तो एक हाइड्रोजन एटम का वजन 1 यू, 2 हाइड्रोजन एटम का वजन 2 यू, तो ये तो 2 आ गया, तो ये 2 आ गया। तो हम यहां पर क्या लिख सकते हैं, वीडी इक्वल टू, यहां पर समझेंगे तो यहां से क्या आ जाएगा, यहां से पूरा लपेटेंगे ऊपर की तरफ तो क्या आ जाएगा, VD vapour density is equal to molecular mass of a gas, कोई सी भी गैस हो सकती है तो बस बशर्ते उसको एसटीपी पर होना चाहिए, divided by 2। So this implies, this implies the molecular mass of that gas, of that gas at STP will be equal to 2 into vapor density. ये फॉर्मूला है जो हमारे सबसे ज्यादा काम का है, ये फॉर्मूला है जो हमारे सबसे ज्यादा काम का है। संपट पड़ी क्या बात, तो ये चीज होगी जो हमको वहां पर मिलेगी। ये दोनों पॉइंट मैं अगली स्लाइड में लेकर जाता हूं, बट पहले आप क्या करो, ठीक है, क्योंकि कंफ्यूजन बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए, तो इसको अपन यहां से लपेट देते हैं और इसको अपन वहां देख लेते हैं, ठीक है। तो इसको अपन यहां से लपेट लेते हैं और इसका लेकिन पहले एक काम करें, आप स्क्रीनशॉट ले लो, तो पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो।
ओके, तो यहाँ पर अपन देखते हैं। सो इट विल बी, क्या लिखा था लास्ट फॉर्म, लास्ट, uh, जो फॉर्मूला लिखा था वो क्या लिखा था भाई? Vapour density VD, vapour density VD is equal to molecular mass of gas at STP, at STP upon molecular mass of hydrogen gas, mass of hydrogen gas at STP, at STP. तो molecular mass of hydrogen gas at STP. तो vapor density will be equal to molecular mass of hydrogen gas, molecular mass of gas at STP, तो it will become unknown, क्योंकि हमें नहीं पता वो गैस कौन सी है, तो उस गैस का ही molecular mass निकालने के लिए अपन यहाँ सारा ले रहे हैं। तो of gas at STP will be, will get divided by molecular mass of H2. H2 कितना मास होगा? दो, जैसा अपन ने डिस्कस किया था, तो 2। तो this is equal to what? Molecular mass of gas at STP, at STP will be equal to twice into vapor density, will be equal to twice into vapor density. तो वेपर डेंसिटी का डबल कर लेंगे तो आपको कुछ ही, कुछ जो भी गैस होगी, कोई सी भी गैस होगी, बल्कि ये बोलना चाहिए तो कोई सी भी गैस होगी उसका molecular mass निकल जाएगा एसटीपी कंडीशन पे, अगर आपको उसकी वेपर डेंसिटी पता है तो। अब ऐसे क्वेश्चन में जनरली वेपर डेंसिटी दे दी जाती है और आपको दिमाग लगाना पड़ता है कि उसका molecular mass क्या निकलेगा। ऐसे क्वेश्चन में वेपर डेंसिटी जनरली दे दी जाती है और आपको दिमाग ये लगाना पड़ता है कि उसका molecular mass क्या निकलेगा, ठीक है। तो molecular mass आपको उस गैस का निकालना पड़ता है जो कि ट्वाइस इंटू वीडी कर कर आपका यहां से फॉर्मूला बन जाता है। क्लियर हो गया है फॉर्मूला? ये ज्यादा इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है भाई, ये कई बार इस पर सवाल आता है, कई बार इस पर सवाल पूछा जाता है। लपक लिया, स्क्रीनशॉट ले लेते हैं, फिर आगे और चर्चा करते हैं अपन। ओके, सो क्लियर हो गया। तो this was about the molecular mass और, uh, that is molecular weight equal to twice into vapour density. ये फॉर्मूला है जो अपन ने अभी डिराइव किया है और ये सिर्फ गैस पर लागू होगा, ये बात याद रखना, only for gases at STP, only for gases Only for gases at STP, only for gases at STP, standard temperature pressure पर उन गैसेस के लिए यह लागू होगा। लपक लिया, बहुत बढ़िया। एवोगैड्रोस थ्योरी का कंक्लूजन का फिफ्थ और आखिरी पॉइंट। फिफ्थ पॉइंट क्या कहता है? एवोगैड्रो नंबर सब जानते हैं, it's a number of molecules present in one mole of a compound which is always equal to 6.023 into 10 raised to power 23। दुनिया का कोई भी सब्सटेंस अगर एक मोल है तो उसके अंदर जो कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल होगा जिसने उसको बनाया है वो संख्या फिक्स होगी। कितनी होगी? 6.023 into 10 raised to the power 23, इतने पार्टिकल की संख्या होगी। और उस संख्या को हमेशा Na यानी कि एवोगैड्रोज नंबर को डिनोट करने के लिए Na बोला जाता है। तो this is Na, Avogadro's number Na, तो ये Na हो गया 6.023 इंटू 10 की पावर 23। क्लियर हो गया? अगर यह एक मोल कंपाउंड है तो इतने मॉलिक्यूल्स होंगे 6.023 इंटू 10 की पावर 23। अगर इतने, अ, अगर कोई एलिमेंट है एक मोल तो इतने एटम्स हो जाएंगे 6.023 इंटू 10 की पावर 23। और हमने एक फंडा पढ़ा हुआ है, उसमें तो कोई दो राय होनी नहीं चाहिए कि जितने मोल्स उतने Na। तो number of moles will always have equal to Na number of particles, will always be equal to Na number of particles. ठीक है, तो जितने मोल्स होंगे उस सब्सटेंस के, उसके अंदर उतने Na नंबर के पार्टिकल्स होंगे। एक मोल तो एक Na, दो मोल तो दो Na, तीन मोल तो तीन Na, दस मोल तो दस Na, पचास मोल पचास Na। Na मतलब समझ गए ना, 6.023 इंटू 10 की पावर 23, तो 50 मोल तो 50 इंटू 6.023 इंटू 10 की पावर 23, 100 मोल तो 100 इंटू 6.023 इंटू 10 की पावर 23, इस हिसाब से वैल्यू आती है। संपट पड़ गई बात, लपक के इसका स्क्रीनशॉट लेंगे जल्दी से। क्लियर हो गया कंसेप्ट पूरा, एकदम क्लियर है, बहुत बढ़िया। तो ये एवोगैड्रोज नंबर को लेकर कहानी थी और ये एवोगैड्रोज की थ्योरी थी। अब कुछ बात कर लेते हैं एक मोल डे की भी। तो मैं ताज्जुब होगा ये जान के कि मोल डे भी एक डे होता है जो मनाया जाता है साल में एक बार। मोल डे, मोल्स का डे। वो कौन सा डे होगा आप तुम खुद सोचो। नंबर क्या है? 6.023 इंटू 10 के पावर 23। What is 1 mole? 1 mole is 6.023 into 10 raised to the power 23, right? तो इसमें क्या करते हैं वो, ट्वेंटी थर्ड अक्टूबर को, क्योंकि 10 की पावर 23 है ना, तो ट्वेंटी थर्ड डेट हो गई, 10 की पावर में था तो टेंथ मंथ हो गया जो कि अक्टूबर है, तो हर साल 23 अक्टूबर मोल डे के नाम से सेलिब्रेट किया जाता है। बहुत कम लोगों को यह बात पता होगी। तो जो 23 अक्टूबर होता है वो मोल डे के नाम से सेलिब्रेट किया जाता है, जिसका सेलिब्रेशन सुबह छह बज के दो मिनट से शाम के छह बज के दो मिनट तक चलता है, क्योंकि 6.02 है ये डेसिमल प्लेस, दो डेसिमल प्लेस तक जहां तक टाइम चलता है वो 6.02 है। तो ये सुबह छह बज के दो मिनट से रात, आ, शाम के छह बज के दो मिनट तक चलता है। ये सेलिब्रेशन मोल डे पर होता है। तो October twenty third is also called as mole day. Twenty third October mole day होता है। The day is celebrated in the honour of the unit by chemist in North America. तो जो केमिस्ट नॉर्थ अमेरिका में है उनके सम्मान के लिए ये दिन सेलिब्रेट किया जाता है। ये जीके के पार्ट हो गया, इसका chemistry से कोई लेना देना नहीं है, ये सिंपल जीके के लिए भाई। तो नॉर्थ अमेरिका के लिए ये डे सेलिब्रेट करते हैं ट्वेंटी थर्ड अक्टूबर को, जो मोल डे के नाम से जाना जाता है। The date has been derived from Avogadro's number which is approximately 6.023 into ten की पावर 23। तो ये इसी डेट से निकाला गया है 6.02 इंटू टेन की पावर 23 से। It officially starts at 6:02 AM, सुबह छह बज के दो मिनट पे चालू होता है और छह बज के दो मिनट पीएम पर यानी कि शाम को खत्म हो जाता है। तो ये मोल डे है जो ट्वेंटी थर्ड अक्टूबर को सुबह छह बज के दो मिनट से शुरू होता है और शाम को छह बज के दो मिनट से खत्म होता है। क्लियर हो गया? तो ये मोल डे के बारे में था। तो this was about the mole day, जो जीके का क्वेश्चन आता है। तो यहां पर हमारा पार्ट सिक्स पूरा कंप्लीट हो गया और कहना चाहिए mole concept पूरा कंप्लीट हो गया। mole concept को हमने बहुत डिटेल में पढ़ा है। मोल पर जो क्वेश्चन आते हैं वो मोल का मास से निकालने को आ सकते हैं, मोल का वॉल्यूम निकालने को आ सकते हैं, मास से सीधा पार्टिकल निकालने को आ सकता है, पार्टिकल से वॉल्यूम पूछ सकते हैं। वो सारे क्वेश्चंस की चर्चा हम करेंगे क्योंकि अब इस वीडियो के साथ आपको मिल रही है डीपीपी। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओ, आपको बकायदा एक डीपीपी मिलेगा, उसमें पुराने पांचों पार्ट और ये पार्ट छह पार्ट को क्लब करके क्यूमुलेटिवली एक डीपीपी बनाई है 30 क्वेश्चंस की, जिसको आपको सॉल्व करना है। अगर आपसे नहीं बनेंगे तो इसके वीडियो सॉल्यूशंस भी अवेलेबल हैं। जहां दिक्कत जा रही है, जहां डाउट आ रहा है, वो वहां पर आप वीडियो जाकर देख लें। लेकिन पहले खुद से प्रयास करें, फिर यहां पर विश्वास करें, मतलब फिर यहां पर आप उसको आजमाएं पहले, लेकिन आपको खुद से प्रयास करना है, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है। और इसके अलावा आपको पूरा कोर्स जो है IIT jee और NEET के चैनल पर जे डबल ई का पूरा course absolutely free of cost मिलता है यूट्यूब चैनल पर भी। लेकिन अगर आप यूट्यूब चैनल पे प्लेलिस्ट नहीं एक्सेस कर पा रहे प्रॉपर ढंग से, या यूट्यूब चैनल पर आप कोई टॉपिक सर्च कर रहे हो लेकिन आपको ये नहीं पता इस टॉपिक से पहले क्या पढ़ना है और बाद में क्या पढ़ना है, क्योंकि हर टॉपिक कनेक्टेड होता है, तो कोई भी लेक्चर आपका मिस ना हो, mole concept का कोई पार्ट मिस ना हो। जैसे पार्ट सिक्स है ना, तो ऐसा ना हो कि आपने दो तीन पार्ट बीच में छोड़ दिए यूट्यूब पर, तो कोई भी पार्ट मिस ना हो उसके लिए आप magnet brains dot com पर भी जाकर वीडियोस को एक्सेस कर सकते हो, क्योंकि magnet brains dot com पर जाकर आपको ये सारे वीडियोस मिलते हैं प्रॉपर प्लेलिस्ट में अरेंज हुए। तो आप जब जब जाओगे W W W dot magnet brains dot com, वहां IIT JEE का सेक्शन बना हुआ है, उस पर जाओगे तो आपको लेक्चर्स मिलेंगे मेरे IIT JEE chemistry के भी। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपको टॉपिक वाइज लिस्टिंग मिलेगा। अभी वहां पर रिसेंटली एक, एक लेक्चर तो अपलोड हो गया, ये चैप्टर का अपलोडिंग चल रही है, तो ये पूरा आपको लेक्चर मिलेगा। उसके आगे प्लस आइकन होगा ताकि उसके अंदर टॉपिक्स देख लें, चैप्टर वाइज टॉपिक, किसी भी एक टॉपिक पर क्लिक करेंगे तो ऐसा वीडियो आपको मिलेगा। तो ये प्रॉपर वीडियो आपका यहां पर मिलेगा जो यहां पर आप बहुत स्मूथली प्ले कर सकते हो और बिल्कुल आप क्या कर सकते हो, प्लेलिस्ट के साथ इनको एक्सेस कर सकते हो, प्लेलिस्ट के साथ इनको प्रॉपर ढंग से आप एक्सेस कर सकते हो। तो ये चीज आपको यहां पर मिलती है। साथ में इतना ही नहीं, आपको magnet brains IIT JEE channel के थ्रू डीपीपीज मिलेंगी, कंसेप्ट वीडियोस मिलेंगे। इसके साथ लगभग लगभग 700 से 800 एमसीक्यूज आपको मिलने वाले हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, जिसमें प्रीवियस ईयर के 20 साल पुराने क्वेश्चंस तक हम लोग लेकर जाएंगे। आपके मल्टीपल, अ, जो, अ, करेक्ट ऑप्शंस होते हैं, जो इंटीजर वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं, जिसमें आपकी न्यूमेरिकल वैल्यू ही आंसर होनी चाहिए, आपके most probable questions, expected questions जो होते हैं, इन सबको हम लोग देखने वाले और इन सब की भरपूर प्रैक्टिस करने वाले, ताकि अपकमिंग IIT JEE के एग्जाम हो या NEET का एग्जाम हो, दोनों में आप आग लगाकर आए। जो जो स्टूडेंट्स जो एग्जाम दे रहे हैं उसमें फोड़ कर आए। तो यही चीज आपको Magnet Brains IIT JEE और NEET के चैनल पर मिलेगी, जो किसी और चैनल पर नहीं मिलेगी। ठीक है, तो अब मिलते हैं हम अगले वीडियो में, जिसमें हम एप्लीकेशन ऑफ mole concept देखने वाले हैं। तो एप्लीकेशन ऑफ mole concept हम देखेंगे। जितने लोगों को mole concept संपट पड़ा है, बिल्कुल वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और चैनल का लिंक सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर करेंगे। जो फ्रेंड्स हैं जिनको लगता है कि जे डबल ई की तैयारी मेरी नहीं हो रही है या कोई अच्छा चैनल नहीं मिल रहा है या मैं भटक गया हूं, उनको ये चैनल का लिंक जरूर भेजेंगे। तो स्टे कनेक्टेड, स्टे एजुकेटेड और Magnet Brains को इसी तरीके से प्यार और सपोर्ट देते रहें। Thank you.